आखिर क्यों सोते समय नहीं गिरते हैं ये पक्षी क्या आपके दिमाग में कभी ये खयाल आया है कि पक्षी पेड़ की डालियों पर सो जाते हैं लेकिन फिर भी उस पर से गिरते नहीं हैं चलिये जानते हैं इंसान जब भी सोते हैं वो गहरी नीद में चले जाते हैं आपने की तरह पक्षियों को देर तक सोने की जरूरत नहीं होती है पक्षियों के लिए गहरी नीद में जाने का समय केवल 10 सेकिंड तक का होता है आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि पक्षी एक खोलकर भी सो सकते हैं पक्षियों के अंदर कुछ खा सकतियां भी होती हैं जिसका इस्तमाल करके वो सोते समय भी खुद को एक्टिव रख सकते हैं पक्षियों के मामले में उनके दिमाग का जो हिस्सा सोते समय एक्टिव रहता है उसके उलट उनकी आग खुलती है यानि अगर उनका राइट हेमिस्फेर एक्टिव है तो उनकी बाई आग खुली रहेगी यही खास कारण है कि सोते समय भी पक्षी खुद को किसी भी खत्रे से बचा सकते हैं क्योंकि उनके दिमा का एक हिस्सा एक्टिव रहता है सोते वक्त भी वो खुद को किसी भी सिकारियों से बचा पाने में सक्चम है पक्षियों के पैरों के डिजाइन की वज़ा से भी पक्षि पेड की टहनियों पर टिके रहने में सक्षम रहते हैं जब पक्षि सोने के लिए पेड की टहनियों पर बैठते हैं तो उनके पंजों की बनावट उन्हें अच्छी खासी गृप बनाने में मदद करती है ये बनावट एक तरह से पक्षियों के लिए लॉक का काम करती है और इसी वज़ा से तोत्रे डालियों पर उल्टे लटक कर भी सो सकते हैं वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक जरू करना